मैकबुक पे स्टोरेज फुल होने का सबसे बड़ा कल्प्रिट ऑफकोर्स आपका डेटा तो है ही, लेकिन उससे भी बड़ा है System Data जो आपके कंट्रोल में है ही नहीं। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आपके मैकबुक पे System Data को आप रिड्यूस कर सकते हो। तो वीडियो छोटा सा होने वाला है, लेकिन बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है मैकबुक यूजर्स के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi, it's time for technology. अब सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि System Data आपको चेक कैसे करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो एप्पल लोगो दिख रहा है वहां पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है अबाउट दिस मैक। अब अबाउट दिस मैक में आपको आना है स्टोरेज में। स्टोरेज में आप देख सकते हो यहाँ पे जो अवेलेबल स्पेस है काफ़ी कम है इन माई केस। एंड यहाँ पे मैनेज पे जब मैं क्लिक करूंगा तो नीचे थोड़ी देर लगेगी पॉपुलेट होने में, उसके बाद आपको दिख जाएगा System Data कितना यूज़ कर रही है स्पेस। तो इन माई केस आप देख सकते हो System Data ने 369 जीबी यूज करके रखा है। तो आपकी डेटा अगर कम भी हो लेकिन फिर भी System Data अगर ज़्यादा स्पेस यूज कर लेती है तो आपको अवेलेबल स्पेस कम मिलेगी। अब System Data आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है इसको रिमूव करने का। दैट इज अगर आपको System Data को रिड्यूस करना है, वो स्टोरेज को रिड्यूस करना है, तो यहाँ पे आप क्लिक ही नहीं कर सकते उस पर्टिकुलर ऑप्शन पे। तो अब बात कर लेते हैं कि System Data है क्या। तो System Data में बेसिकली वो सब फाइल्स आती है जो डॉक्यूमेंट्स में नहीं आती, ऐप्स में नहीं आती, आईक्लाउड ड्राइव में नहीं आती है, फोटोज में नहीं आती है एंड अदर यूजर्स की जो डेटा है, तो ये सब डेटा को छोड़ के बाकी की जो फाइल्स है वो सब System Data में आता है। तो in other word System Data में आपको देखने को मिलेगा log files and caches, temporary files, VM files, fonts and plugins, app supporter files, files and data used by the system and lastly runtime system resources. अब ये System Data का जो साइज है ये डिपेंड करता है आपका जो मैक का स्टेट है उस पर, लेकिन जितने भी फाइल्स मैंने आपको बताया ये सब फाइल्स इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। कहने का मतलब इनको डिलीट भी कर सकते हो, लेकिन डिलीट करने का जो तरीका है वो अलग है, उसका जो प्रोसेस है वो थोड़ा अलग है जो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उसके पहले कुछ और बात कर लेते हैं। That is System Data reduce करने का जो पहला तरीका है दैट इज आपको टाइम मशीन के बैकअप्स को रिमूव करना होगा। अब टाइम मशीन के बैकअप अगर आपको रिमूव करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको आना है एप्लीकेशंस में, उसके बाद आपको क्लिक करना है यूटिलिटीज में एंड वहां पे आपको मिलेगा Terminal. अब जैसे आप Terminal विंडो लॉन्च करोगे वहां पे आपको एक कमांड टाइप करना है। अब ये जो कमांड है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए ये कमांड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देके रखूंगा, वहां से आप कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो। एक बार आपने ये पेस्ट कर लिया उसके बाद आपको रिटर्न की दबा देनी है, दैट इज आपके पीसी की एंटर की। अब एक बार आप ये कमांड रन कर लेते हो आपको एक list of stored Time Machine backup देखने को मिल जाएगा अकॉर्डिंग टू द डेट्स। अब आपको नेक्स्ट करना है कि एक और कमांड यहाँ पे टाइप करना है एंड ये भी कमांड मैं डिस्क्रिप्शन में देके रखूंगा। एक बार आपने कमांड टाइप कर लिया उसके बाद मेरे केस में जो मैंने xxx लिखा हुआ है उसके जगह पे आपको जो बैकअप की फाइल नेम है वो टाइप करनी है। दैट इसके ऊपर जो भी आपको बैकअप का फाइल नेम देखने को मिला वो आपको यहाँ पे टाइप करके नेक्स्ट आपको रिटर्न की दबा देनी है। तो ये करने से आपकी स्टोरेज काफी बच जाएगी। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, दैट इज यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइज मैक स्टोरेज का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आप ये ऑप्शन नहीं यूज कर रहे हो तो आपको जरूर यूज करना चाहिए। तो एक बार आपने ऑप्टिमाइज स्टोरेज का ऑप्शन एक्टिवेट कर लिया होगा, उसके बाद आते हैं मेन कंपोनेंट पे। तो अब आपको करना ही है कि सबसे पहले आपको डेस्कटॉप पे कहीं पे भी क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करोगे ऊपर आपको फाइंडर का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको इसी लाइन में आपको गो का ऑप्शन दिख रहा है। गो पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है go to folder, and go to folder में आपको यहाँ पे टाइप करना होगा Library Caches. अब इसका भी एग्जैक्ट वर्डिंग्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देके रखूंगा, आप वहां से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। एक बार आपने यहाँ पे पेस्ट कर लिया होगा, उसके बाद आपको एंटर पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ऐसे बहुत सारी फाइल्स है जो एक्चुअली आपके मेन कल्प्रेट है आपके स्टोरेज की, लेकिन ये सब फाइल्स एंड फोल्डर्स को आप सारे के सारे डिलीट मत कर देना। आपको सबसे पहले ये असेस करना है कि इनमें से कौन से ऐसे फाइल्स एंड फोल्डर्स है जो आपके काम के नहीं है। अगर आपके काम के नहीं है तो ही आप इनको अनइंस्टॉल करना। अगर आप ऐसे कोई फाइल एंड फोल्डर को डिलीट कर देते हो जो आपके सिस्टम के लिए काफी काम के है, तो फिर आपके सिस्टम को डैमेज भी कर सकता है। इसलिए आपको सिलेक्टिव होना है कि कौन सी फाइल्स आपको डिलीट करनी है। अब नेक्स्ट आप देख सकते हो बिन में सारी फाइल्स आके स्टोर हो गई है। अब मेरे को करना इतना है कि मेरे रिसाइकल बिन को मेरे को एम्प्टी कर देना है, एंड एक बार मैं इसको एम्प्टी कर दूंगा उसके बाद आप मेरी स्टोरेज चेक कर लेना। तो अब आप देख सकते हो मेरी System Data जो है वो है ट्वेंटी एट जी बी, तो काफी रिडक्शन हो चुका है। एंड अवेलेबल स्पेस अगर बात करें मेरे मैकबुक की तो वो हो चुकी है थ्री फिफ्टी एट जी बी। तो ये एक सिंपल प्रोसेस फॉलो करने से मेरी काफ़ी स्टोरेज इंप्रूव हो चुकी है। अब यही सेम प्रोसेस आप कुछ और कमांड्स पे भी कर सकते हो। दैट इज एक तो ऑप्शन हो गया Library Caches का, दूसरा आप Library Logs भी कर सकते हो। तो ये चार डिफरेंट लोकेशंस पे आपको आना है एंड ये चारों लोकेशंस पे आने के बाद आपको वो जो अननेसेसरी फाइल्स है उनको डिलीट कर देना है। तो वंस अगेन ये चारों लोकेशंस के जो कमांड्स है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देके रखूंगा, वहां से जाके एक एक करके आप ये पूरा प्रोसेस फॉलो कर सकते हो। तो मैकबुक यूजर हो, इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट लगा तो वीडियो लाइक एंड शेयर जरूर करिए। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हो, पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहे ologyntech in hindi, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।